गोवी के करंची पकोडी बनाने के लिए सबसे पहले उसको काट कर वस कर लेना है उसमें एक चमच बेशन, एक चमच चावल का आटा, आधे चमच हल्दी पाउडर अपने अकॉडिंग आप नमक इसमें डाल सकते हैं मैंने एक चमच नमक डाला है एक चमच लाल मिर्च पाउडर आधी चमच अजवाइन और बारेक कटीवी धन्या पत्ती को अच्छे से मैस कर लेना है फिर कडाही में ओयल को अच्छे से गरम करके इसको गरमा गरम आप तल सकते हैं